नमस्कार, Lead India में आपका स्वागत है। arnab goswami का केस और जमानत इस वक्त काफी चर्चा में है। arnab goswami का केस फिलहाल फेमस वकील Harish Salve लड़ रहे हैं। arnab goswami की जमानत याचिका पर जोरदार तर्क करते हुए फेमस लॉयर Harish Salve ने कहा कि क्या ऐसे ही मामले में मुख्यमंत्री को भी गिरफ्तार किया जा सकता है। गौरतलब है कि arnab goswami को 2018 के आत्महत्या मामले में बॉम्बे हाईकोर्ट ने जमानत देने से इनकार कर दिया था। इस आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस इंदिरा बनर्जी की बेंच के समक्ष सुनवाई में Harish Salve ने अर्णव की ओर से तर्क देते हुए कहा कि क्या गोस्वामी के खिलाफ जो की गई कार्रवाई है वो द्वेषपूर्ण नहीं है। साल्वे ने कहा कि पिछले महीने महाराष्ट्र में एक व्यक्ति ने यह कहते हुए आत्महत्या कर ली थी कि मुख्यमंत्री वेतन देने में असफल रहे, क्या आप मुख्यमंत्री को भी गिरफ्तार करेंगे? उन्होंने कहा, arnab goswami को सत्ता का इस्तेमाल करके टारगेट किया जा रहा है। साल्वे ने कहा कि अर्णव के खिलाफ लगातार एफआईआर दर्ज कराई जाती रही, चाहे वो पालघर लिंचिंग मामला हो या टीआरपी घोटाला एफआईआर या ऐसे ही दूसरे मामले भी उन्होंने गिनाए। इतना ही नहीं, शिवसेना द्वारा केबल ऑपरेटरों पर रिपब्लिक टीवी का बहिष्कार करने की धमकी भी दिलवाई गई। साल्वे ने कहा कि तीन साल पुरानी एफआईआर में किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है और उसे कठोर अपराधियों के साथ तलोजा जेल में ट्रांसफर कर दिया जाता है। Harish Salve ने कहा कि मजिस्ट्रेट को अर्णव को गिरफ्तारी के पहले दिन ही बॉन्ड पर रिहा कर देना चाहिए था, क्योंकि उनके खिलाफ कोई अपराध नहीं बनाया गया था। साल्वे ने कहा कि बकाया राशि का भुगतान न होने के कारण आत्महत्या के लिए जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। Harish Salve के तर्कों को मानते हुए आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने arnab goswami की जमानत को स्वीकार कर लिया। साथ ही मामले में दो अन्य सह आरोपी नीतीश सारदा और फिरोज मोहम्मद शेख की अंतरिम रिहाई की भी अनुमति दी। कोर्ट ने कहा, अंतरिम जमानत देने के लिए आवेदन को खारिज करना उच्च न्यायालय की त्रुटि थी। सुप्रीम कोर्ट ने जमानत का आदेश देते हुए कहा कि निजी स्वतंत्रता बरकरार रहनी चाहिए। कोर्ट ने रायगढ़ पुलिस को जल्द ही रिहाई के आदेश के अनुपालन को सुनिश्चित करने के लिए कहा है। इधर अर्णव और दोनों सह अभियुक्तों को अंतरिम जमानत के लिए पचास हजार रुपए की राशि को निजी मुचलके के रूप में जमा करने के आदेश दिए हैं।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।